और अब खबरें विस्तार से। घर में वृद्ध महिला को अकेले पाकर चोरों की गैंग ने रात में हमला करते हुए अट्ठानवे हजार के माल पर हाथ साफ कर दिया। पांच से सात चोरों की गैंग ने इस घटना को अंजाम दिया है। यह घटना गिट्टी खदान थाना अंतर्गत दाभा क्षेत्र में सामने आई। चाकू की नोक पर वृद्ध को डरा धमकाकर लूटपाट करने वाली गैंग को लेकर परिसर में भय का वातावरण निर्माण हो गया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार welcome society निवासी 70 वर्षीय अनिता प्रभाकर मेश्राम अपने घर में अकेली रहती है। घर से करीब 500 मीटर दूरी पर ही उनकी बेटी और दामाद का घर है। रात के बीच पाँच आठ लोगों ने बहुत ही शातिर तरीके से दरवाजा खोलकर उनके घर में प्रवेश किया। वृद्धा को चाकू दिखाकर उन्हें चुप रहने का इशारा किया। लुटेरों के डरावने चेहरे देखकर अनिता सहम गई। लुटेरों ने अलमारियां छान ली, लेकिन जब कुछ नहीं मिला तो उन्होंने अनिता के पहने दो कंगन, कान की बालियां और सोने की चेन समेत अट्ठानवे हजार रुपए का माल लूट लिया। कुछ देर बाद वृद्धा ने अपनी बेटी के घर जाकर जानकारी दी। तुरंत पुलिस को सूचना दी गई। इस घटना के बाद परिसर में दहशत का माहौल है। साथ ही घर में अकेले रहने वाले वृद्ध परिवारों की सुरक्षा पर सवाल खड़े हो गए हैं। जानकारी मिलते ही DCP Vinita Sahu, senior PI Gajanan Kalyankar तुरंत घटनास्थल पर पहुंचे और जानकारी हासिल की।